आज हम बनाएंगे टमाटर की ट्राइफ्रूट चट्नी जो खट्टी मीठी लगती है और आप इसे पराठे के साथ ब्रेट के साथ खा सकते हैं और इसके लिए इंग्रिडियंट्स हैं जो कि आपको डिस्क्रिप्सन बॉक्स में मिल जाएगा और आप हम बनाना ही स्टार्ट करते हैं टमाटर की ट्राइफ्रूट चट्नी तो इसके लिए फर्सली हम एक पैन में ओयल लेंगे और फिर उसमें आप सॉंप धनिया क्रस्ट चिली को पैन में हम क्रैकल होने तक पकाएंगे उसके बाद चॉप्ट गार्लिक डालेंगे और उसको रेड होने तक पकाएंगे जैसे ही गार्लिक रेड होती है हम उसमें अपने कटे हुए टमाटर को डाल देंगे कटे हुए टमाटर को डाल देने से टमाटर के साथ में हम सॉल्ट भी डाल देंगे सॉल्ट को डाल देने से टमाटर जल्दी घल जाते हैं और सॉफ्ट हो जाते हैं टमाटर को सॉल्ट जल्दी पकाने में मदद करता है अब हम इसे ढग कर पकने के लिए रख देंगे घी डालेंगे अपने ड्राइफ रूट को रोस्ट करने के लिए यहां पर मैंने काजू, बदाम, किस्मिस और गड़ी का बुरादा लिया है आप गड़ी को काट कर भी ले सकते हैं काजू, बदाम को पहले रोस्ट करेंगे थोड़ा रेड होने तक उसके बाद में किस्मिस और नारियल को डालेंगे क्योंकि किस्मिस और नारियल जल्दी रेड हो जाते हैं और भून जाते हैं दूसरी साइड हम पैन में अपने टोमेटो को जो पकने के लिए रखे थे उसे चेक करेंगे कि वो सॉफ्ट हो गया है वो soft हो जाएगा, उसे अपने कल्ची से थोड़ा चलाएंगे, मैस करते हुए चलाएंगे, अब हम उसमें ड्रालेंगे, आप उसमें ब्राउन सुगर, सुगर भी डाल सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर जैगरी का इस्तमाल किया है, मैंने एक छोटी कटोरी जैगरी लिया है औ और उसे हम उसमें मिला देंगे, अब जैगरी और टुमेट्टू की पेस्ट को पकने के लिए रख देंगे, दूसरे साइट पैन में जो हमारे काजू और बादाम पक रहे हैं, उसमें हम किसमिस और नारियल को डाल के सौते करेंगे, अब जैगरी और टुमेटो के मिक्स्चर में हम अपनी ड्राइफ रूट को डाल देंगे, और उसे धक कर अगेन पाच मिनट के लिए पकाएंगे, अब हमारा टुमाटर का ये मिक्स्चर जैसा कि आप देख सकते हैं, ठिक पेस्ट जैसा तैयार हो गया है, अब हमारी ड्राइफ रूट टुमेटो, खट्टी मिठी चट्मी तैयार है, कि कर देख सक्यों टूटी मिक्सिफला टुमेंट कर दुमेंगे, झाट अगे रूटे जैसा टूट कर फॉटमाटर कि आपेस Medicine theorillion came दोटी मिक्सर मिक्सर लागे अग्रश सब्स्था च्योंड़ाब匘